नमस्कार, आप देख रहे हैं Samay Sakshya, मैं प्रीति रावत आपके साथ। और आज जो है कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष करण माहरा का एक वर्ष का कार्यकाल पूरा हो गया। इसी मुद्दे पर हम बातचीत करने पहुंचे हैं कांग्रेस महानगर अध्यक्ष जसविंदर सिंह गोगी के पास। जानेंगे उनसे कि कैसा रहा ये एक वर्ष का कार्यकाल, क्या कुछ निर्णय लिए गए, क्या आगे की रणनीति जो है अब बनाई जा रही है। सबसे पहले तो बहुत बहुत स्वागत है सर आपका Samay Sakshya में। आज एक वर्ष पूरा हो गया है प्रदेश अध्यक्ष के कार्यकाल को, कैसे देखते हैं आप, कितना उतार चढ़ाव आपने माना कांग्रेस पार्टी में?
देखिए, मैं बेसिकली कई दशकों से कांग्रेस में सक्रिय हूँ। पहले मैं छात्र संघ में रहा, डी ए वी में, उसके बाद मैं दो हज़ार चार में निस्वाई का अध्यक्ष रहा, दो हज़ार ग्यारह में युवा कांग्रेस का लोकसभा निर्वाचित अध्यक्ष रहा, फिर युवा कांग्रेस का प्रदेश महासचिव बना, फिर प्रदेश कांग्रेस कमेटी में जनरल सेक्रेटरी रहा और मैं आज महानगर अध्यक्ष की जिम्मेदारी संभाल रहा हूँ। तो इतने दो दशक के कार्यकाल में काम करने के बाद मतलब मैं कह सकता हूँ बहुत गर्व से और मुझे खुशी है कि जो एक साल में हमारे सम्मानित करण मेहरा जी के नेतृत्व में पूरे प्रदेश में जो प्रदर्शन हुए हैं, कार्यक्रम हुए हैं, वो कई दशकों तक एक साल में नहीं हुए इतने। एक साल की अगर मैं बात करूँ, कुछ कार्यक्रम की मैं आपको बताना भी चाहूँगा। जैसे भी हाल में ही हमारा गैरसैंण विधानसभा का, का हमने घेराव कार्यक्रम था। पुलिस ने बहुत प्रयास करे कि हम विधानसभा के पास तक ना पहुंच पाएँ और पांच पांच बैरिकेडिंग लगाए अलग अलग जगहों पे। तो कार्यकर्ताओं में इतना जोश था कि पांच बैरिकेडिंग तोड़ के वो कार्यक्रम तक पहुंच पाए। भले फिर अधीनस्थ सेवा चयन हो, चयन जो भर्ती घोटाला हुआ है या विधानसभा भर्ती घोटाले हुए हैं, या भले अंकिता हत्याकांड इश्यूज हों, या प्रदेश में कितने महंगाई को लेके, बेरोजगारी को लेके कई मुद्दे हमारे प्रदेश में चल रहे हैं और सभी इश्यूज़ को बहुत ही अच्छी तरीके से उठाया गया है और विपक्ष की भूमिका जो निभानी चाहिए थी वो उन्होंने काम किया है, इसके लिए वो बधाई के पात्र हैं।
कांग्रेस पार्टी की बात करें तो लगभग हमें ये भी देखने को मिला है कि किस प्रकार से जो है कांग्रेस के पार्टी के चाहे बड़े नेताओं या छोटे आस पास में या अपने आपस में ही जो है टाला मटोल रही है या कहीं ना कहीं कोई नाराज़गी रही है जो कभी कभी खुलकर सामने भी आई है। इस पर क्या कहेंगे कि कैसे जो है उन दोनों के बीच जो बैठा गया है?
देखिए, कांग्रेस एक बड़ा परिवार है, ये घटनाएं सभी जगह चलती हैं। अगर एक परिवार में दस लोग भी हैं, हल्का फुल्का चलता है, लेकिन हमारे यहाँ सब लोग एक हैं और हम सब सीनियर्स लोगों को एक साथ लेके अपने कार्यक्रम की रूपरेखा तैयार कर रहे हैं और हम जो हमारा काम है विपक्ष का, वो उस काम को हम बहुत अच्छे तरीके से निभाने का प्रयास कर रहे हैं। और आने वाले दिनों में आपको दिखेगा कि संगठन किस तरह से मजबूती से काम कर रहा है और या बारह तारीख को भी हमारा इसी चीज़ को लेके एक हमारा कार्यक्रम भी है नगर निगम घेराव को लेके, कि जो मलिन बस्तियों वाला इशू है उसको लेके हम लोग कार्यक्रम भी कर रहे हैं।
मालिकाना हक की आपने बात करी, आप लगातार जो है इस पर कदम उठा रहे हैं, अब क्या आगे की रणनीति है? क्योंकि कई बार आपने बहुत से काम किए लेकिन शायद अभी तक कोई इसका हल नहीं निकला है, अब क्या रणनीति लेकर चल रहे हैं?
देखिए, भाजपा की कथनी और करनी में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। भाजपा सिर्फ चुनाव के टाइम मलिन बस्तियों को यूज़ कर रही है। जैसे चुनाव नज़दीक आते हैं वो एक साल, दो साल, तीन साल का अध्यादेश लाके या उसको आगे बढ़ा देते हैं। हमारा कहना है मलिन बस्तियों को उनका मालिकाना हक मिलना चाहिए और मलिन बस्तियों के हक की लड़ाई हमेशा से कांग्रेस ने लड़ी है। जो पचासी मलिन बस्तियों को उस समय जो रेगुलराइज करने की हम लोगों ने बात करी थी, कई लोगों को पट्टे भी कांग्रेस सरकार में मिले हैं। लेकिन मैं कह रहा हूँ आपको देना है तो आप दीजिए उनको, लेकिन सिर्फ चुनाव के टाइम पे, जैसे अब चुनाव आने वाले हैं तो आप कहीं ना कहीं फिर भाजपा को एक नया इशू लेके आ जाएगी कि हम इनका अध्यादेश फिर बढ़ा रहे हैं। मेरा कहना है आप इनको मालिकाना हक दें। दूसरी बात, जो नए नगर निगम में दो हज़ार सत्रह में चालीस नगर निगम के नए वार्ड जुड़े थे, उस समय सरकार ने ये कहा था कि इन नए वार्डों में दस साल तक का कोई भी नगर निगम में कमर्शियल व डोमेस्टिक टैक्स नहीं लगेगा। लेकिन अब ये यू टर्न लेके वादा खिलाफी करके टैक्स लगाने का काम कर रहे हैं, जो कि नैतिकता के आधार पर भी गलत है, बिल्कुल गलत है, जो हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। इन सभी इश्यूज़ को हम लोगों ने क्लब करके हम लोग बारह तारीख को नगर निगम में प्रदर्शन करेंगे और हमारी लड़ाई सिर्फ है कि मालिकाना हक मिलना चाहिए। मैं आपको एक बात आपके माध्यम से और भी शेयर करना चाहूँगा। रिस्पना में एलिवेटेड रोड का प्लान चल रहा है। आप मुझे बताइए, जिस दिन एलिवेटेड रोड बन जाएगी तो जो रिस्पना के आसपास के जो लोग रह रहे हैं क्या वो उजाड़े नहीं जाएंगे? तो ये बेसिकली जनता को बेवकूफ़ बनाने का काम कर रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे हैं। और अब चुनाव आ रहे हैं तो अब तो फिर ना कोई ये कुछ ना कुछ लालीपॉप पकड़ा देंगे या फिर बोल देंगे एक साल और बढ़ा दिया जाए। अगर आपको मालिकाना हक देना है तो आप दीजिए। इस चीज़ को लेके हमने हमने मन बना लिया है, जब तक मालिकाना हक हमारे साथियों को नहीं मिलेगा कांग्रेस कमेटी बिल्कुल भी आराम से नहीं बैठेगी और हम इसकी लड़ाई लड़ेंगे।
कांग्रेस के अभियान की बात करें तो अभी एक चिट्ठी अभियान यहाँ पे चल रहा है, क्या लगता है कि क्या कैसे जा रहा है वो, क्या रिस्पांस मिल रहा है? प्रधानमंत्री को चिट्ठी लिखी जा रही है, मुख्यमंत्री को चिट्ठी लिखी जा रही है, क्या कुछ बैठ रहा है इस पर?
देखिए, इसमें हमारा जो प्रोग्राम चल रहा है बहुत सफलतापूर्वक प्रोग्राम चल रहा है और हर दिन जो हमारे लोगों की मतलब जो बोलना चाह रहे हैं वो हम चिट्ठी के माध्यम से प्रधानमंत्री जी तक पहुंचाने का काम कर रहे हैं। क्योंकि अगर आप देखें देश में लोकतंत्र दिन ब दिन खतरे में है और जिसकी जो मर्जी आ रही है वो कर रहा है। हिटलरशाही इस इस कदर तक हावी है कि एक आम इंसान बहुत परेशान है। अगर मैं Dehradun की बात करूं, चार पांच नगर निगम के पार्षदों ने राजपुर पे, अंसल वैली पे एक घर पे बुलडोज़र चला दिया। जब मैं वीडियो देख रहा था तो एक कुत्ते ने, जब उनका जो एक पालतू कुत्ता छूटा तब वो लोग बचे। अगर वो कुत्ता नहीं छूट पाता, उसका पट्टा नहीं तोड़ पाते, तो कल के टाइम पे वो परिवार भी कहीं ना कहीं क्या हो जाता है हम कुछ नहीं कह सकते, लेकिन बहुत गलत है। इतनी हिटलरशाही हो रखी है इस प्रदेश में कि हम बता नहीं सकते।
चलिए, धन्यवाद। ये थे हमारे साथ महानगर अध्यक्ष जसविंदर सिंह गोगी, जिनसे सुना आपने कि प्रदेश अध्यक्ष करण माहरा का एक वर्ष पूरे होने का कार्यकाल। ऐसी अन्य जानकारियों के लिए देखते रहे समय साक्ष्य। मैं प्रीति रावत अपने सहयोगी विजय के साथ।